हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कड़ाके की ठंड में अगर आपका कुछ मीठा खाने का मन करता है जो काफ़ी हेल्दी हो, ज़्यादा घी भी ना हो और फटाफट से बनके तैयार भी हो, पूरी फैमिली के साथ बैठकर आप इसको इंजॉय भी कर सकें, तो बस इस रेसिपी को एंड तक देखिए और इसको ज़रूर ट्राई करिए। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को हम बनाने वाले हैं कुकर में। तो आधा चम्मच देसी घी आप डाल लीजिए, घी गर्म हो जाएगा। आधा लीटर दूध डाल देना है। दूध आप फुल क्रीम या टोन कोई भी ले सकते हैं। दूध डालने के बाद डायरेक्ट हमें डालना है गाजर। एक किलो गाजर लें, अच्छे से वॉश करें, छीलें और उसको कद्दूकस कर लें। हमेशा इस रेसिपी के लिए आप पतले गाजर का इस्तेमाल करें, वो काफ़ी टेस्टी भी होती है, काफ़ी जूसी भी होती है। तो मैंने एक किलो गाजर, आधा किलो लिया है दूध। अब जैसे ही दूध में बॉयल आना शुरू होगा तो ये देखिए गाजर ने अपना जूस रिलीज़ किया और यहाँ काफ़ी क्वांटिटी दूध की बढ़ चुकी है। अच्छे से मिक्स करेंगे और बस कुकर को हम यहाँ पर बंद कर देंगे। अब हमें जो गैस की फ्लेम है उसको हाई रखना है और जैसे ही चार से पाँच सीटी आ जाएंगी हम प्रेशर डाउन करेंगे और कुकर को खोल लेंगे। तो ये देखिए फटाफट से बन रही यहाँ पर यम्मी रेसिपी और अच्छे से जो गाजर थी दूध में पक चुकी है और गाजर जो है काफ़ी सॉफ्ट हमें करना है। तो अच्छे से हम चम्मच की हेल्प से गाजर को मिक्स करेंगे दूध के साथ। अब हमें लेना है कढ़ाई, कढ़ाई में डालना है वापस से सिर्फ आधा चम्मच देसी घी और आधा चम्मच देसी घी डालने के बाद यहाँ पर मैंने लिए हैं मिले जुले ड्राई फ्रूट्स, जो भी आपको पसंद हो आधा कप, बस उन ड्राई फ्रूट्स को आप अच्छे से घी में फ्राई कर लीजिए। देखिए काजू, बादाम, पिस्ता या अखरोट सब खाते हैं, लेकिन जो सीड्स होते हैं जैसे मस्क मेलन के सीड्स हो गए, वाटर मेलन के, इन सीड्स को भी आप इन ड्राई फ्रूट्स के साथ इस्तेमाल करिए, काफ़ी हेल्दी होते हैं। तो हमारा जो ड्राई फ्रूट्स थे वो घी में अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब जो कढ़ाई है उसी कढ़ाई में हम डाल देंगे जो कि हमने गाजर उबाल कर रखी है। तो सारी गाजर को हम कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो ये देखिए अभी गाजर में काफ़ी दूध है, गाजर तो काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है लेकिन दूध काफ़ी है, तो दूध को हमें यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं सुखाना है। अब यहाँ पर हम ले लेंगे थोड़ी सी गाजर, यानी कि जैसे कि गाजर थी हमारी एक किलोग्राम, तो ढाई सौ ग्राम के बराबर आप गाजर को इस तरह से जार में डाल लीजिए और इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। तो ये देखिए कितना फाइन पेस्ट यहाँ पर गाजर का बन चुका है। तो इस पिसी हुई गाजर को हम वापस से इसी कढ़ाई में डाल देंगे। कड़ाके की ठंड है, ज़्यादा मुझे आपका टाइम वेस्ट नहीं करना है, बस फटाफट से इस रेसिपी को वॉच करिए, बनाइए और पूरी फैमिली के साथ एंजॉय करिए। अब सारी पिसी हुई गाजर को हम कढ़ाई में डाल देंगे और उसके बाद हमें यहाँ पर और भी दूध का इस्तेमाल करना है। हमने एक किलोग्राम गाजर लिया था, अगर आप चाहें तो एक किलो दूध डाल सकती हैं, लेकिन मैंने आधा किलो दूध का पहले इस्तेमाल किया। 250 ग्राम दूध मैं अब वापस से डाल रही हूँ।
दूध डालने के बाद अच्छे से हमें मिक्स करना है और कम से कम पाँच मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पर बराबर चलाते हुए पका लेंगे। पाँच मिनट पकाने के बाद अब हमें यहाँ पर डालना है चीनी। मैंने लिया है 200 ग्राम चीनी। आप चीनी को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकती हैं। एक चुटकी डालना है रेड फूड कलर, जिससे हमारी जो रेसिपी हम बना रहे हैं उसका कलर बहुत ही बेहतरीन निकल कर आएगा। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। शुगर डालने के बाद गैस की फ्लेम आपको हाई रखना है और जैसे ही एक बॉयल आ जाए तो हम कर देंगे स्लो फ्लेम और स्लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए इस रेसिपी को हम अच्छे से पका लेंगे। और 10 मिनट के बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ खोया। ये मेरा घर का बना हुआ बिल्कुल फ्रेश और ताज़ा मावा है। तो 200 ग्राम मैंने लिया है यहाँ पर खोया। खोए को हम डाल देंगे इस स्वीट स्वीट और हेल्दी रेसिपी में। तो हम आखिर बना क्या रहे हैं? तो फ्रेंड्स, हम बना रहे हैं gajrela. ये बहुत ही ज़्यादा यम्मी बनके तैयार होता है और विंटर में इस रेसिपी को खाने का एक अपना अलग मज़ा होता है। gajarhalwa तो आपने कई बार खाया होगा, खाकर बोर भी हो चुके होंगे, लेकिन आज हम बना रहे हैं बहुत ही लजीज डिश gajrela. तो इस रेसिपी को आपको ज़रूर ट्राई करना है और रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ भी इस रेसिपी को शेयर करें। खोया डालने के बाद फ्रेंड्स कम से कम 10 मिनट तक हम पका लेंगे, जब तक कि gajrela की कंसिस्टेंसी बिल्कुल खीर की तरह नहीं हो जाती। और 10 मिनट के बाद ऊपर से हमें डाल देना है आठ से दस पिसी हुई इलायची का पाउडर, जो कि बहुत अच्छी खुशबू देगा। और ऊपर से डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स, जो कि हमने ऑलरेडी फ्राई करके रखे हुए हैं। आपने हो सकता है कि फ़र्स्ट टाइम इसका नाम सुना हो, gajarhalwa बहुत सुना होगा, लेकिन gajrela आपने पहले ट्राई नहीं किया होगा। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, गर्मा गर्म फैमिली को सर्व करिए। तो इतनी कड़ाके की ठंड में इस तरह की अगर स्वीट डिश मिल जाए तो मज़ा आ जाता है। तो बस यहाँ पर हमारा टेस्टी हेल्दी gajrela बनकर एकदम रेडी है। गैस की फ्लेम इसी स्टेज पर हम ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा टेस्टी और हेल्दी gajrela बनकर एकदम रेडी होता है। तो रेसिपी कैसी लगी मुझे बताना बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय। ठंडी बहुत है, आप अपना सब बहुत अच्छे से ख्याल रखिए और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, अल्लाह हाफिज़, बाय।